नमस्कार, मैं हूँ सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, हर आदमी ये जानना चाहता है कि मेरी आयु कितनी है, मुझे संसार में कब तक रहना है। देखिए, कुछ बातें ऐसी हैं जो परमात्मा के अधीन होती हैं, लेकिन ज्योतिष जो है ये एक ऐसा शास्त्र है, हमें ये मार्गदर्शन देता है, हर किसी विषय की जानकारी देता है, तो उसके अंदर आयु पक्ष भी जो है उसके अंदर है, आयु का विषय भी उसके अंदर दिया हुआ है। देखिए, कर्मों से आयु बढ़ भी जाती है और घट भी जाती है, लेकिन उसमें आयु हमारी तीन होती है, अल्पायु, मध्यम आयु और पूर्ण आयु। और एक होता है बालारिष्ट। तो बालारिष्ट तो जन्म से लेकर के 16 वर्ष तक कभी भी घटित हो सकता है। उसके बाद में अल्पायु वो 32 वर्ष तक होती है, उसके आगे मध्यम आयु जो 60 वर्ष तक होती है, और उसके बाद पूर्ण आयु होती है वो 60 से लेकर के 100 तक हो सकती है। और कुछ अपवाद भी हैं कि 100 से ऊपर भी कुछ लोग आयु को प्राप्त कर लेते हैं, लेकिन वो पूर्ण आयु होती है। अब यहां पर कर्क लग्न वालों के लिए मैं बताने का प्रयास कर रहा हूं। कर्क राशि वाले इस बात को अपने लिए ना समझें, ये केवल कर्क लग्न के लिए बताई जा रही है। और कर्क लग्न के लिए मारक ग्रह कौन सा होता है? अष्टमम या युषस्थाना अष्टमादष्टमम च यत तयोरपि व्ययस्थानम मारकस्थानम उच्यते। आठवां स्थान आयु का होता है, आठवें से आठवां आयु का होता है। तयोरपि व्ययस्थानम, उन दोनों से जो व्यय स्थान होता है यानी बारहवां स्थान होता है वो मारक स्थानम उच्यते, मारक स्थान कहलाता है। अब वो बारहवां स्थान कौन सा होता है? यानी कर्क लग्न के अंदर मकर राशि सप्तमेश और द्वितीयेश, दूसरे स्थान का मालिक मारक होता है। लेकिन केवल यही मारक नहीं होते हैं, एक मारक ग्रह की दशा में दूसरे मारक ग्रह की अंतर्दशा आ जाए तो भी मरण हो जाता है, प्रत्यंतर आ जाए तो भी मरण हो जाता है। लेकिन वो कब? जब आपकी आयु अल्प है तो। अब जन्म के समय पर मान लीजिए आपको जो है चंद्रमा की दशा चल रही है, अब मरण देने वाले कौन कौन? शनि और सूर्य। अब सबसे पहले चंद्रमा चलेगा 10 साल तक, फिर 7 साल मंगल चलेगा, 18 साल आपको जो है राहु चलेगा, 16 साल आपको बृहस्पति चलेगा और फिर आएगा शनि। तो शनि कर्क लगन के अंदर मारक होता है, लेकिन उस शनि के अंदर भी दूसरे मारक ग्रह की दशा यानी सूर्य की दशा या बृहस्पति की दशा, अंतर्दशा या फिर बुध की अंतर्दशा आ जाए तो मरण होता है, लेकिन आयु पूर्ण है और ये दशाएं आपको पहले प्राप्त हो गई तो वहां पर मृत्यु नहीं होती, वहां मरण तुल्य कष्ट प्राप्त होता है। अब यहां सूर्य की दशा में शनि की अंतर्दशा हो आ जाए तो भी सावधान हो जाना चाहिए, और शनि की दशा में सूर्य की अंतर्दशा आ जाए तो भी सावधान होना चाहिए, और शनि की दशा में अगर बृहस्पति की अंतर्दशा आ जाए, यहाँ पर बुध की अंतर्दशा आ जाए तो भी सावधान होना चाहिए। क्यों कि छठे, सातवें, आठवां स्थान के मालिक भी मारक होते हैं, द्वितीय और द्वादश स्थान के जो मालिक हैं वो भी मारक होते हैं। या इन स्थानों के अंदर अगर कोई भी ग्रह बैठा हुआ है तो कभी-कभी वो भी मरण तुल्य कष्ट या मृत्यु भी प्रदान कर सकते हैं। तो ऐसी स्थिति के अंदर देखिए, वैसे तो आयु ना तो कोई घटा सकता है ना बढ़ा सकता है, लेकिन प्रयास जरूर करना चाहिए। और वो प्रयास क्या है? भगवान शिव की शरण में जाना चाहिए, क्योंकि भगवान शिव को मृत्युंजय कहा जाए, कहा गया है। और अब मृत्युंजय मंत्र का नाम भी आपने सुना होगा, महामृत्युंजय का नाम भी आपने सुना होगा। कई प्रकार के मंत्र होते हैं, उसमें 3 अक्षर का मंत्र होता है, 4 अक्षर का मंत्र होता है, और मृत्युंजय भी होता है और महामृत्युंजय भी होता है। तो ये 5 मंत्र मैं आपको दे रहा हूं, उनका अनुसरण करके, उनका जाप करके, उनका जाप करवा करके और महारुद्र आदि करके इन कष्टों से आप निजात पा सकते हैं। सबसे पहला ओम जूम सह, ये त्र्यक्षरी मंत्र है, इसका जाप कीजिए। कोई ज्यादा इसमें विद्वत्ता की भी आवश्यकता नहीं है, बहुत आसान तरीका है इसको बोलने का, उच्चारण भी इसका स्पष्ट हो सकता है। ओम जूम सह एक मंत्र है, 4 अक्षर का है। ओम होम जूम सह, फिर इससे बड़ा मंत्र ओम होम जूम सह माम पालय पालय स जूम होम ओम।
फिर मृत्युंजय मंत्र, ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्। ये प्राय लोग इसका जो है ऑडियो वीडियो भी सुनते रहते हैं और मंत्र प्राय सबको जो है ये पता भी है, लेकिन एक तो शुद्ध उच्चारण होना चाहिए और दूसरे नंबर पर अगर आपको वेद पढ़ने का अधिकार है, आप उपनीत हैं, यज्ञोपवीत संस्कार आपका है, तो वो आप जाप कर सकते हैं। अन्यथा जो उसके अधिकारी हैं, विद्वान हैं, उनसे आपको जाप करवाना चाहिए। एक महामृत्युंजय है, ओम होम जूम स ओम भूर्भुवः स्वः ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुक्षीय मामृतात् स भुव भू स जूम होम ओम। ये मंत्र महामृत्युंजय मंत्र कहलाता है। तो इनका अनुसरण करके और आप जो है अपने मृत्यु तुल्य कष्टों से आप निजात पा सकते हैं। आयु पूर्ण है और मारक दशा पहले आ जाए तो मृत्यु नहीं देती, मरण तुल्य कष्ट देती है। तो इसलिए सबसे पहले किसी भी विज्ञ ज्योतिषी से आपको यह निर्धारण करवाना चाहिए कि आयु अल्प है, मध्य है या पूर्ण है। और उस समय पर अगर मारक दशा आ रही है तो वो अगर अल्प, अल्प आयु है, मारक दशा आ जाए तो फिर तो जो है परमात्मा की आराधना करनी ही करनी चाहिए, अन्यथा मृत्यु तुल्य कष्ट पा करके और व्यक्ति बच जाता है। बाकी और विशेष आपको जानकारियों की आवश्यकता है तो इन नंबरों पर आप संपर्क करें, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और फिर आप जो है अपने जीवन की कुछ भी जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा-पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा-पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि। राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। हमारी website है www.Shree Vashishth dot com।